अगर मेडिसिन्स और हेल्थ से रिलेटेड आप इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो अभी सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को knowledge 4 care. तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Roupya Makshik Bhasma के बारे में। इस Roupya Makshik Bhasma के क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, कैसे लेना है, ये सारी जानकारियाँ जो है आज की इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। तो देखिए, इसको जो है बहुत सारी कंपनियां बनाती हैं, लेकिन मेन जो है इसमें baidyanath ही है। तो आप चाहे तो किसी भी कंपनी का ले सकते हो। अब इसको ख़रीदना कहाँ से है Roupya Makshik Bhasma को, तो देखिए इसको जो है आप कोई भी जो आपके आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर होते हैं वहाँ से ख़रीद सकते हो, या फिर आप इसको ऑनलाइन भी खरीद सकते हो। तो मैं नीचे लिंक दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में, तो उधर से क्लिक करके आप इसको घर बैठे बैठे भी मंगा सकते हो। और ये जो है हंड्रेड परसेंट वेजिटेरियन है, मतलब सभी लोग इसको ले सकते हैं Roupya Makshik Bhasma को। अब हम बात करते हैं इंग्रेडिएंट के बारे में, इसमें क्या क्या है। तो देखिए इसमें रौप्य है, जिसको आप silver बोल सकते हो, चांदी बोल सकते हो, और इसमें कुल्थी क्वाथ है, बकरी मूत्र है। इस प्रकार से इसमें इंग्रेडिएंट होते हैं जिससे ये जो है मेडिसिन या भस्म बनाई जाती है। अब बात करें फ़ायदे के बारे में, तो देखिए ये Anemia से बचाती है। Anemia मतलब खून की कमी से, या फिर अगर आपको खून की कमी हो गई है तो उस कंडीशन में आप इसको ले सकते हैं। आपके खून को बढ़ाती है, जो आपका एचबी होता है, हीमोग्लोबिन कम आता है उसको बढ़ाती है, आरबीसी को इंक्रीज़ करती है। तो ये इसका फ़ायदा था। और दूसरा फ़ायदा मैं बात करूं अगर, तो स्किन डिजीज़ के लिए, मतलब चर्म रोगों के लिए काफ़ी अच्छी है। अब चर्म रोगों में जैसे कि दांत, खाज, खुजली हो जाता है, ईचिंग जो होती है उसमें ले सकते हैं। और इसके अलावा हर्पीस नाम की जो बीमारी होती है उसमें फ़ायदा करती है ये। तो किसी भी प्रकार की अगर आपको स्किन से रिलेटेड बीमारी है या फिर चर्म रोग है तो एक बार आप इसको लेकर देख सकते हैं। अब अगले फ़ायदे के बारे में बात करूं तो किडनी स्टोन, अगर आपके गुर्दे में स्टोन है, पथरी है, तो उसमें फ़ायदा करती है। इसके अलावा पेट में अगर कीड़े हो गए हैं तो पेट के लिए भी काफ़ी अच्छी मेडिसिन है ये Roupya Makshik Bhasma है। पेट में कीड़े हो गए हैं तो पेट के कीड़ों को मारने का काम भी करती है, जैसे कि आंतों में कीड़े हो जाते हैं। और इसके अलावा इनडाइजेशन, अगर आपको खाना सही तरीके से नहीं पचता है, इनडाइजेशन की शिकायत है तो उसमें ले सकते हैं। और देखिए अगर आपका खाना सही तरीके से नहीं पचेगा तो आपका जो पेट है वो दुखेगा, ऐसा भी होता है, और पेट का ऊपरी हिस्सा दुखता है, ऐसा देखा गया है। अब इसके अलावा पेट फूलने की शिकायत होती है उसमें फ़ायदा करती है, मतलब इनडाइजेशन में भी ये फ़ायदा करती है। और इम्यूनिटी सिस्टम को बूस्ट करती है। और इम्यूनिटी सिस्टम अगर आपका अच्छा रहेगा तो बहुत सारी छोटी मोटी बीमारियां होती हैं जो कि आपको जल्दी जल्दी होती हैं, वो नहीं होगी। अब देखिए जॉन्डिस में काफ़ी अच्छी है पीलिया। अब जिसको बार बार पीलिया हो जाता है, हर साल होता है, साल में दो बार पीलिया होता है, तो उस कंडीशन में ले सकते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं आपका लीवर कमज़ोर है।
अब इसके अलावा अगर आपको कमजोरी जैसा लगता है, एनर्जी की कमी है तो उसमें भी फ़ायदा करती है। और इसके अलावा Diabetes वाले ले सकते हैं, Diabetes वालों के लिए काफ़ी अच्छी है, शुगर को कुछ हद तक कंट्रोल करती है और शुगर के कारण जो नसें वगैरह आपकी कमज़ोर हो गई हैं तो उसमें भी फ़ायदा करती है, आपके नसों को ये जो है ताकत देती है। तो ये कुछ इसके मेन फ़ायदे थे जिनके बारे में मैंने बता दिया है। अब हम बात करते हैं डोज के बारे में। तो देखिए पैंसठ से 125 एम जी के बीच इसको लेना होता है और इसको आप एक दिन में दो बार तक ले सकते हैं और इसको आप पानी के साथ भी ले सकते हैं या फिर शहद के साथ भी ले सकते हैं। तो देखिए अगर आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है तो केवल एक दिन में एक बार लीजिए और अगर आपको प्रॉब्लम है तो एक दिन में इसको दो बार तक लीजिए, क्योंकि डोज डिसाइड होते हैं हमारी प्रॉब्लम या हमारी बीमारी के अनुसार। अब मेल फीमेल कोई भी ले सकते हैं, लेकिन देखिए ये बच्चों को देना है तो डॉक्टर की सलाह से, और ज़्यादा छोटे बच्चों के लिए नहीं है ये Roupya Makshik Bhasma, उसके लिए आप डॉक्टर से कंसल्ट करें और प्रेग्नेंट लेडीज़ को नहीं लेना है इस भस्म को। अब साइड इफेक्ट के बारे में बात करते हैं तो साइड इफेक्ट कुछ भी नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ हेल्थ में इशू लगता है इसको लेने के बाद, तो आप चाहें तो इसको लेना बंद कर सकते हैं या फिर डॉक्टर से भी सलाह ले सकते हैं। अब कोई दूसरी मेडिसिन आपकी पहले से चल रही है, जैसे कि एलोपैथिक में, आयुर्वेदिक में या फिर होम्योपैथिक में, तो उसके साथ इसको ले सकते हैं या नहीं, तो बिल्कुल ले सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस आपको करना क्या है कि कोई भी एलोपैथी मेडिसिन अभी खाई तो उसके दो से तीन घंटे बाद आप इस Roupya Makshik Bhasma को ले सकते हो। अब कब तक लेना है तो ये भी डिपेंड करता है आपकी बीमारी पर, आपकी प्रॉब्लम पर। आप इसको एक से तीन महीने तक लेकर देख सकते हैं बेस्ट रिजल्ट के लिए, और इसको लंबे समय तक भी लिया जा सकता है, लेकिन डॉक्टर की सलाह से। लंबे समय तक लेना है तो डॉक्टर की सलाह से, अपनी मर्जी से नहीं। अब फ़ायदा कब तक देखने को मिलेगा तो देखिए कम से कम आप इसको एक महीने लीजिए, एक महीने में आपको ज़रूर कुछ ना कुछ फ़ायदा या अच्छा रिजल्ट मिलेगा। अब देखिए इधर मैं कुछ एडवाइस देना चाहूँगा, अगर आप ये Roupya Makshik Bhasma लेते हो तो आपको अल्कोहल नहीं लेना है, स्मोकिंग नहीं करना है, जंक फूड, फास्ट फूड, ज़्यादा मीठा, मैदे से बनी चीज़ें, बाहर का खाना पीना, ये सब नहीं करना है जब तक आप ये भस्म ले रहे हो तो। इसके अलावा आपको जो है हेल्दी डाइट लेना है, एक हेल्दी लाइफस्टाइल रखना है और फाइबर वाला खाना खाइए, सलाद खाइए, फ्रूट्स खाइए, फ्रूट्स का जूस पीजिए, ये काफ़ी जो हमारी हेल्थ के लिए अच्छे होते हैं। इसके अलावा आप एक्सरसाइज करिए और एक्सरसाइज के लिए अगर आपको टाइम नहीं मिलता है तो वॉकिंग, योगा, ये सब आप कर सकते हैं। तो इससे जो है हमारी हेल्थ और इम्यूनिटी सिस्टम अच्छा रहता है। तो मेरा वीडियो इधर ही खत्म होता है और अगर आपको इस टाइप से और भी वीडियो देखना है हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड, जो कि मैं डेली बनाते रहता हूँ, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप बने रहिए और देखते रहिए आपके अपने चैनल में knowledge 4 care.